हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग चैप्टर नंबर एक से टॉप फाइव mcq क्वेश्चन को देखेंगे जिसे आगामी बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है अंडर रूट दो है एक, क्या है? देखिए question number first, question number first का हल करेंगे, ठीक है। देखिए अंडर रूट दो हो, अंडर रूट तीन हो, अंडर रूट पाँच हो, अंडर रूट सात हो, ठीक है। यानी कि ऐसी संख्या जो अंडर रूट तो हो लेकिन इसका पूर्ण वर्गमूल न बन सके। जैसे कि अगर मान लीजिए कि अगर होता अंडर रूट नौ, ठीक है, तो नौ का मतलब क्या हो जाएगा, तीन गुने तीन, ठीक है। तो दो बार तीन होता है तो एक बार बाहर करके लिखते हैं, ठीक है। तो ये जब बाहर हो जाएगा ना, इसका मतलब है कि ये परिमेय संख्या हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। और जो अंडर रूट नहीं टूट सकता है वो होता है अपरिमेय संख्या। जैसे कि ये सभी संख्या जो हैं एक दो तीन चार, इसी तरीके से मान लीजिए कि ये अंडर रूट आठ हो जाएगा, ठीक है, अंडर रूट दस हो जाएगा, अंडर रूट ग्यारह हो जाएगा। तो इस तरीके की संख्या को क्या बोलते हैं? अपरिमेय संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अपरिमेय संख्या। ओके, चलिए, और जिसका रूट निकल जाएगा उसको हम बोलते हैं परिमेय संख्या, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि इस तरीके का जितने ही प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में उसे आप लोग सॉल्व कर लेंगे। ओके, चलिए अब क्वेश्चन नंबर दो की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती हैं? देखिए कहने का मतलब यहाँ ये है, क्वेश्चन नंबर दो का हल, मान लीजिए कि एक परिमेय संख्या दो है, ठीक है, और एक परिमेय संख्या पाँच है, कोई दिक्कत? तो इस दोनों परिमेय संख्या के बीच हम परिमेय संख्या कैसे ज्ञात करते हैं? देखिए सबसे पहले क्या करना है, इस दोनों को जोड़ देना है और दो से भाग दे देना है। तो क्या आएगा, पाँच और दो सात बटा दो, ठीक। अब जो ये सात बटा दो आया, ये पहला संख्या आ गया। अब इसमें क्या करना है, मेरे पास था दो, तब हमें अगला ज्ञात करना है सात बटा दो प्लस दो और फिर दो से भाग देना है। ओके, एक संख्या ये निकल जाएगा, ठीक। इसका काम करने के बाद फिर इसके आगे सात बटा दो प्लस क्या था, पाँच, तो पाँच बटा में दो, ठीक है। इससे एक संख्या निकल जाएगा। मान लीजिए इसको सॉल्व करते हैं तो एक संख्या निकल जाएगा, इसको सॉल्व करते हैं तो एक संख्या निकल जाएगा, ठीक है। इस प्रकार तीन संख्या हो गया। इसी प्रकार से क्या करना है, इसको सॉल्व करने के बाद जो संख्या आएगा, इसको सॉल्व करने के बाद जो संख्या आएगा, उसमें पिछला वाला संख्या को जोड़ते रहना है और दो से भाग देते रहना है। तो अगर आप इस तरीके से करते हैं, ठीक है, तो आप कहीं भी रुक नहीं सकते, ये अनगिनत हैं, ठीक है, लाखों करोड़ों बार आप परिमेय संख्या ज्ञात कर सकते हैं। तो सिंपल सा जवाब है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कित-, अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, तो अनंत या अनगिनत लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्या? अनगिनत। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन है, एक दशमलव तीन चार को परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त करें। क्या था? एक दशमलव तीन चार। क्वेश्चन नंबर तीन का हल, एक दशमलव तीन चार। देखिए यहाँ क्या है कि दशमलव के बाद दो अंक हैं और दोनों अंक के ऊपर कोई भी रैकरिंग नहीं है या यहाँ पे दशमलव नहीं है, ठीक है, यानी डॉट डॉट नहीं है। तो अगर इस तरीके का सिंपल संख्या रहे एक दशमलव तीन चार या एक दशमलव चार पाँच या कुछ भी रहे, तो ऐसी संख्या को हम परिमेय संख्या के रूप में कैसे लिखते हैं, यानी बटा के रूप में कैसे लिखते हैं। तो सिंपल सा है, देखिए बटा देना है, दशमलव को हटाना है और इसके बदले यहाँ एक देना है नीचे में, ओके। और दशमलव के बाद जितनी अंक है ना उतनी ही शून्य दे देना है। जैसे कि मान लीजिए एक और एक दो, कितने हैं दो, तो क्या आ गया एक सौ चौंतीस बटा में एक सौ। अगर आप इसको काटना चाहें तो काट भी दीजिए, नहीं भी काटेंगे फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से हम इसको परिमेय संख्या के रूप में लिखते हैं। अगर इसके ऊपर इस तरीके का चिन्ह नहीं हो या इस तरीके का चिन्ह नहीं हो या इस तरीके का चिन्ह नहीं हो तो ठीक है, अगर इस तरीके का चिन्ह हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चार है सत्रह बटा चौबीस का दशमलव प्रसार शांत होगा या अशांत, यानी सत्रह बटा चौबीस है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार हल करते हैं, सत्रह बटा चौबीस। देखिए इसको शांत या अशांत, ठीक है, इसको समझने के लिए आपको सिंपल क्या करना है कि ये नीचे जो संख्या दिया हुआ है ऊपर वाले को अंश बोलते हैं और नीचे वाले को हर बोलते हैं, ठीक है। तो हर में जो संख्या होगा नीचे यानी कि क्या है चौबीस है, तो चौबीस का क्या करेंगे, गुणनखंड निकालेंगे, दो से बारह दूना चौबीस, दो से दो छक बारह, दो से दो तिया छः, तो क्या आया दो गुने दो गुने दो गुने तीन, ठीक है, यानी कि दो कितना बार है एक दो तीन बार, तो लिखेंगे दो पर पावर तीन गुने तीन। यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि दो पर पावर कुछ भी हो, दो हो तीन हो पाँच हो सात हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन दो के साथ क्या होना चाहिए, पाँच होना चाहिए, ठीक, क्या होना चाहिए, पाँच होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए दो पर पावर पाँच हो जाएगा या दो पर पावर छः हो जाए या सात हो जाए, कुछ भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पाँच पर पावर कम से कम अगर कुछ नहीं है तो शून्य भी होना चाहिए, यानी कि पाँच हो ही ना, ठीक। सिर्फ अगर दो ही आ जाएगा, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे अगर हम गुणनखंड निकालते हैं आठ का, दो से चार दूना आठ, दो से दो दूना चार, तो क्या आया दो पर पावर तीन आया और यहाँ कुछ नहीं है तो हम लिख सकते हैं कि पाँच पर पावर शून्य, ओके। यानी कि जो दो एन गुने पाँच एम, ठीक है, इसके रूप का होगा वो संख्या शांत होगा। अगर दो और पाँच के अलावा कोई और संख्या आ गया, जैसे कि यहाँ पर क्या आ गया था तीन आ गया था, तो इसका मतलब है क्या होगा, ये अशांत होगा। तो आप यहाँ पे लिखेंगे ये जो संख्या है क्या है, अशांत है, समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ अगला सवाल है, पाई डैश संख्या है। पाई कौन सी संख्या है भाई? पाई क्या है? क्वेश्चन नंबर पाँच हल। देखिए अगर आपसे पूछे कि पाई कैसी संख्या है तो आप डायरेक्ट लिखेंगे अपरिमेय संख्या है। क्या है? अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, ठीक है। अगर इसी में अगर पूछ दे पाई का मान क्या है, पाई का वैल्यू क्या होता है? पाई बराबर होता है तीन दशमलव एक चार, ठीक है। तो अगर इस तरीके की संख्या अगर है तो क्या हो जाएगा? ये परिमेय संख्या हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परिमेय संख्या हो जाएगा। लेकिन अगर सिर्फ पाई पूछे तो पाई क्या लिखेंगे आप? अपरिमेय संख्या लिखेंगे। ओके, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो Unlock Study के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।